दिग्रस शहर नगर पालिका की घन कचरा प्रबंधन प्रणाली औंधे मुंह गिर गई है। पालिका प्रशासन की लापरवाही की बदौलत डंपिंग यार्ड की दुर्व्यवस्था और गली मोहल्लों में लगे कचरे के अंबार से शहरवासियों का स्वास्थ्य मानो खतरे में पड़ गया है। पेश है दिग्रस संवाददाता जुबेर खान की रिपोर्ट।
ये शहर का डंपिंग यार्ड है। रोजाना कचरा गाड़ियों में शहर भर का कचरा जमा कर उसे यहाँ लाकर उंडेला जाता है, लेकिन जानकारों की माने तो कचरा प्रबंधन के सारे नियमों को ताक पर रखते हुए यहाँ बेतरतीब तरीके से न सिर्फ कचरा फेंका जाता है बल्कि उसे आग भी लगाई जाती है। इतना ही नहीं, डंपिंग यार्ड को किसी तरह का कोई कंपाउंड या फेंसिंग न होने से यहाँ का कचरा आसपास के किसानों के खेतों में फसलों की बर्बादी का भी सबब बन रहा है। बीते दिनों निम्बा गांव परिसर के किसानों ने इसी मुद्दे को लेकर अपना रोष व्यक्त किया था। साथ ही इस समस्या से त्रस्त एक किसान ने तो आत्मदाह की चेतावनी भी दी थी। फिर भी पालिका प्रशासन ने इसकी कोई सुध नहीं ली। आज भी किसानों की समस्या जस की तस है। खेतों में भवानी माता मंदिर परिसर के रास्तों और वन विभाग की मिल्कियत वाले रास्ते पर कचरे के ढेर लगे हुए हैं। इतना ही नहीं, यहाँ पर स्थित गांडूल खत प्रकल्प अर्थात केचुआ खाद परियोजना की इमारत भी खस्ता हाल हो चुकी है। इसका शटर और खिड़कियां भी यहाँ से नदारद है। इस परियोजना में भ्रष्टाचार की आशंका को नकारा नहीं जा सकता। बहरहाल शहर के कई इलाकों की सड़कें कचरे के अंबार से सराबोर है। संभाजी नगर परिसर से सटे भवानी माता मंदिर की ओर जाने वाले रास्ते पर तो कचरे और गंदगी का नजारा पालिका प्रशासन की लापरवाही की पोल खोल रहा है। सूत्रों की माने तो दिग्रस में 11 प्रभाग और करीब 33 वार्डों में रहने वाले शहरवासियों की कुल आबादी अंदाजन साठ हजार के करीब है। इतनी बड़ी आबादी वाले शहर के लिए 16 कचरा ढोने वाले वाहन है, लेकिन उसमें से भी केवल छह से सात गाड़ियां ही रोज चलाई जा रही है, जिसकी वजह से कई इलाकों में देरी से कचरा उठाने की शिकायतें सामने आने लगी है। कुल मिलाकर पालिका का स्वास्थ्य विभाग और कचरा प्रबंधन का ठेका चलाने वालों की अनदेखी से कचरे की समस्या शहरवासियों के लिए जी का जंजाल साबित हो रही है, जिस पर जिलाधिकारी प्रशासन तत्काल ध्यान दे और डंपिंग यार्ड परिसर के किसानों से लेकर आम शहरवासियों को निजात दिलाए, ऐसी मांग अब उठने लगी है। BCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।